अब दो आज वीडियो में हम असिस्टन प्रफेसर रिकूट्मन्ट डिटेल को कवर करेंगे जो कि चार ऐसे युनिवर्सिटी है जहां से रिकूट्मन्ट निकल के आई है और चारों की चारों युनिवर्सिटी में हिंदी सब्जेक्ट है स्पेशली मैं अपने चैनल के माध्यम से हिंदी सब्जेक्ट से स्कूल टीचर रिकूट्मन्ट की अपडेट पीचडी अपडेट साथ ही हिंदी सब्जेक्ट से असिस्टन प्रफेसर रिकूट्मन्ट अपडेट देती हूँ अगर इसी तरह की अपडेट आप चाहते हैं तो तो तिट रेम टुटाइम अपडेट देखिये हार डिन किसी ने किसी रिउक्रूटमें जो उप्डेट में अप्रेकु देती हुं जो इस्पशली हिंदी सब्जेक्ट से निकल के आती है। तो चलिए हम कवर कर लेते हैं जो पहली रिक्रूट्मेंट निकल के आई है वह अहिल्या देवी महाविद्याले जलकोट से यहां पर रिक्रूट्मेंट देख लीजिए विदिन 15 डेज अपलाई करना है यह कल का रिक्रूट्मेंट है यानि कि 27 सब्टमबर 2024 को यह सब्सक्राइब करने के लिए अगर आपका 55% मार्क से मार्क स्टर डिगरी है प्लस आपका नेट क्वालिफाई है तो किसी भी इंडिया में किसी भी स्टेट से अगर रिक्रूट्मेंट निकलती है तो आप उसको अपलाई करने के लिए यह minimum eligibility है जो की होती है assistant professor के लिए उसके बाद यहाँ पर एक चीज़ और mention की हुई है कि 2009 और 16 के regulation के according अगर आपने एंफिल और PhD की डिग्री ले रखी है तो आप net set से exempt रहेंगे तो यह आपने यहाँ पर नीचे आप देखेंगे इस correspondence address दे रखे अपलाई करने के बाद यहाँ पी आपने address भेज दिना है तो जो भी shortlisted candidate होंगे उनको interview के लिए यहाँ पर बुलाया लिया जाएगा तो यह तो रहेंगे पहली university दूसरी जो निकल कियाई है वो है CL college of education state महराणा district महेंद्रगड हरियाना से निकल कियाई है principal की एक पोस्ट है assistant professor की यहाँ बात करें तो एक पोस्ट है sorry एक पोस्ट नहीं है principal की एक पोस्ट है और अब प्रोफेसर में subject यहाँ पर mention education, language, English, Sanskrit, Hindi, mathematics, science, economics, commerce, social science, health and physical education, fine arts, एक एक करके सारी पोस्ट है और यहाँ पर नीचे scroll करेंगे तो बाकी information भी देखने को मिलेगी एक अजार रुपे का यहाँ पर processing fees मांग रहे हैं only for university के लिए within 21 days में अपने apply कर देना है contact number दे रखा कोई कोई यह तो पूछ सकते हैं यह जो college है किसे affiliated है यह इंद्रा गांधी यहाँ पर बताया गया है affiliated to इंद्रा गांधी university मेरपूर रेवाली से यह college 27 को यह advertisement हुआ है तो उस date से count करके अपने within 21 days में apply कर देना है यह दूसरी university हो गई college हो गया और तीसरी जो है north eastern hill university जो की मेगाले भारत से निकल के आई है नीचे scroll करेंगे तो आपको बाकी information देखने को मिलेगी 26.9.2024 का recruitment notice है last date के apply करें तो 3 October 2024 इसका last date है apply करने का और यहां पर subject mention किये हुए है आपको इसको subject देख लेजिए यहां पर English, Hindi, History, Political, Science, Economics, Physics, Geography यह हिंदी language है इसमें एक है seat वह आप देख सकते हैं उसके बाद अगर इन में से कोई भी में हिंदी, Beard, Amad, Net, PhD, Canada apply कर सकते हैं इसी तरह बाकी department भी हैं, Botany, Computer, Fine Arts, Geology है यह सारे department रहने वाले term condition यहां पर दे रखी है इसको देख लीजिएगा अगर यहां पर salary की बात करें तो 1500 पर lecture subject आपको मिलने वाला इससाब से 50,000 पर मत आपकी salary रहेगी उसी हिसाब से यहां पर क्या mention किया हुए है the date and time interview will be notified by concerned department in due course of time preferably by 5 October तक आपको confirm कर दिया जाएगा यह दो पेज का notification यह 33 university हो गई अगला जो university open state university संबल पो उडिसा से इसकी official website पर आएंगे तो यहां detail notification को आप डाउनलोड कर लीजिएगा जिसमें आपको assistant professor, professor, associate professor की recruitment notice देखने को मिलेगी online, offline apply कर सकते हैं offline apply करने का है यहां पर mode यहां से डाउनलोड करिएगा application form और इसको फिलब करके address पे भेज देना है newspaper advertisement भी है इसको भी आप check out कर सकते हैं 5 page का notification है, detailed notification डाउनलोड किया है मैंने last date की path करें तो 5 October 2014 last date रहने वाली है और यहां पर age भी दे रखिए, 50-70 साल तक के candidate apply कर सकते हैं eligibility की बात करें तो यहां पर professor, associate professor, assistant professor सबका eligibility दे रखा है, इसकी update मैंने कल के video class में भी दी अगर आपने देखा हो तो अगर salary की बात करें तो यहां पर 50,000 पर month salary बनने वाली है, professor के लिए 35 classes होंगी चालिस हजार बनने वाली है, assistant professor की इसी तरह assistant professor की यहां पर देखिए 40,000 बनेगा जो बिना PhD के हैं और with PhD के साथ आपका यहां पर 45,000 रुपे बनने वाला assistant professor का age limit की बात करें तो 70 साल तक के candidate apply कर सकते है selection procedure apply करेंगे उसके बाद screening होगा आपका application का shortlisted किये जाएंगे उसके बाद interview conduct कराया जाएगा और यहां पर बाक्यू information भी दे रखिए इसको check out कर सकते हैं सब्जेट की बात करें तो यहां पर देखिए पॉलिटिकल साइंस, ओडिया, हिस्ट्री, नॉमिक, संस्क्रेट, इंगलेश, कमर्स, मैनेजमेंट, कप्यूटर साइंस, रूलर डिपार्टमेंट, रूलर डेवलाप्मेंट, जोर्नेलिजर, मास कम्मुनिकेशन, हिंदी, श इंट्रव्यू जो आपसे किया जाएगा, यह सारे क्राटीरिया हैं जिससे आपको इंट्रव्यू में कोशिन पुट किया जाएंगे, तो यह पांच पीज का नॉटिफिकेशन है, यह चार यूनिवर्सिटी कॉलेजिज मिला के आपको यहां पे रिकूरूटमेंट निकली दे सकते हैं, आपको आगे किस सब्जेक्ट के रिगार्डिंग नॉटिफिकेशन चाहिए आगे वीडियो में ताकि मैं आपको अपडेट दे सकूँ, तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ धन्यवाद